अगर हम भारत की पार्लियामेंट की लोकसभा की जो घोष वाक्य है उसमें लिखा गया है धर्म चक्र प्रवर्ताए, यानी धर्म चक्र चलते रहे। ये पार्लियामेंट की घोष वाक्य में लिखा है। भारत की सुप्रीम कोर्ट की घोष वाक्य है योत धर्म तोत जय, यानी जहां धर्म वहीं जय होगा। ये सब सनातन है। क्या गांधी परिवार को खुश करने के लिए, मैं इसलिए 2014 की बात, 2009 की बात याद करता हूं, 2014 की बात याद करता हूं और सुप्रीम कोर्ट की हेट स्पीच को याद दिलाता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने बड़े स्पष्टता के साथ कहा है, कोई भी नेता समाज में, अभी अभी कहा है कि समाज में तनाव पैदा करने के लिए कोई भी काम ना करे। 2014 की पहले आप थोड़ा याद करिए, 11, 12, 13 में भगवा आतंकवाद का शब्द लाया गया। किसी ने तो नहीं कहा गुलाबी आतंकवाद, किसी ने तो नहीं कहा कि सबूज आतंकवाद, किसी ने तो नहीं कहा ब्लू आतंकवाद, एजेंडा आतंकवाद। आपने क्यों कहा था भगवा आतंकवाद? क्यों? आपकी पैर के नीचे जमीन जा चुकी थी, आपको इसके अंदेशा लग गया था। इसलिए समाज में तनाव बढ़ाने के लिए, समाज में विद्वेष बढ़े, आपने जानबूझ के एक नैरेटिव सेट किया। हम, हम लोग कोई ना भूले, विदेश में जाके, विदेश में जाके ये बात कही गई थी कि हिंदुत्व को डिसमेंटल करने की वर्कशॉप की जाती, उसकी पुनरावृत्ति अभी हो रही है। अभी देश की सर्व समाज की लोगों ने, सभी जाति संप्रदाय पंथ के लोगों ने जब एकजुट होके एक कल्याणकारी व्यवस्था के साथ खड़े हैं, ये वंशवादी नेताओं को ये पच नहीं रहा है। इसलिए पुनः उन्होंने पुराना स्टोरी लाइन को लाने के लिए काम किया है। ये नफरत की दुकान चलाने वाले लोग, ये कहते हैं हम मोहब्बत की दुकान चलाते हैं, ये नफरत की दुकान चलाने वाले लोग, ये अंग्रेजों से ये गुण उनमें अभी भी बचा है। फूट करो और राज चलाओ। डिवाइड एंड रूल पॉलिसी के तहत समाज में विद्वेष खड़ा करो और एक तबके को पकड़ के भय खड़ा करके राज करो।